नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को लेकर बहुत ही बड़ी खबर आपको बता दें, 10वीं किस्त से पहले सभी किसानों को करना होगा eKYC, वरना नहीं मिल पाएगी 10वीं किस्त। जी हां दोस्तों, अगर आप भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभार्थी हैं और प्राप्त करना चाह रहे हैं 10वीं किस्त या आने वाली जो अगली अगली किस्त आएगी दिसंबर के माह में, वो किस्त अगर आप प्राप्त करना चाह रहे हैं तो आपको eKYC करवाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है eKYC का ऑप्शन जोड़ दिया गया है और ऑफिशियल निर्देश भी जारी हुआ है कि अगर आप eKYC कराएंगे तो ही आपको जो है अगली किस्त मिलने वाली है, यानी कि जो दिसंबर माह में जो किस्त जारी की जाएगी केंद्र सरकार द्वारा, वो किस्त आपको तभी मिलेगी जब आप eKYC कराएंगे। तो चलिए आज संपूर्ण जानकारी इस eKYC के बारे में इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि आखिरकार क्या है ये eKYC, किन किन लोगों को eKYC करानी होगी, साथ ही दोस्तों किस तरीके से आप जो है इसका लाभ ले सकते हैं, कैसे आप eKYC कराएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको दिखा देता हूं कि कौन सा फीचर यहाँ पे जोड़ा गया है। तो हम देख सकते हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। यहाँ पे आप रेड कलर में आप ये जो नोटिफिकेशन जो है आप देख सकते हैं, e K Y C is mandatory for PM Kisan registered farmer, please click e K Y C option in farmer corner for Aadhaar based O T P authentication and for biometric authentication contact nearest C S C centre. यानी कि इसका मतलब यह है कि आप अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर अपना आधार वाला ओटीपी, आपके आधार कार्ड से जो ओटीपी नंबर है उस पर जाकर आप जो है अपना आधार कार्ड जो है उसके ज़रिए eKYC करवाइए। और इसके लिए आपको बायोमेट्रिक भी यानी कि आपका थंबनेल, आपका अंगूठा भी आपको लगवाना अनिवार्य है। उसके बाद नीचे की साइड आएंगे तो आपको यहाँ पे फार्मर कॉर्नर में ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे ऊपर ही ऊपर से हो रहा है eKYC न्यू। यहाँ पे eKYC का ऑप्शन आपके सामने शो होगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं आपको आपकी आधार eKYC जो है करवानी होगी। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना आधार नंबर इनपुट करना है। उसके बाद यहाँ पे इमेज टेक्स्ट के अंतर्गत ये कैप्चर कोड आपको जो है एच टी टाइप करना है और उसके बाद सर्च के ऊपर क्लिक करके आपका आधार जो है वो बायोमेट्रिक के माध्यम से आपको जो है यहाँ पे वेरीफाई करवाना है। अब दोस्तों किन किन किसानों को जो है यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन करवाना होगा, काफ़ी किसानों के सामने यही समस्या आ रही है कि क्या हम सभी किसानों को जो है यहाँ पे eKYC करवानी होगी या फिर नहीं करवानी होगी। इसको लेके दैनिक भास्कर में एक ऑफिशियल जानकारी शेयर की है, वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। इससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार से किसान सम्मान निधि योजना से जुड़ी पल पल की अपडेट पाने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए पास में बेल घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें और जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। और दोस्तों किसी भी प्रकार की समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें ताकि उस समस्या का समाधान मैं आपको पहुंचा सकूं। तो चलिए आपको ले चलते हैं सीधा उस खबर की तरफ।
जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं दैनिक भास्कर की ऑफिशियल रिपोर्ट है, यहाँ पे आप देख पाएंगे। आज की ये ताज़ा रिपोर्ट है दैनिक भास्कर की, आप देखेंगे 11 दिसंबर 2021 की है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पष्ट रूप से बताया गया है कि लाभार्थी किसान परिवारों को हर साल मिलती है छः हज़ार रुपये की आर्थिक मदद, किराए पर खेती करने वालों को नहीं मिलेगा लाभ। साठ हजार किसानों को करानी होगी eKYC, वरना नहीं मिलेंगे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की 10वीं किस्त के रुपए। यहाँ दोस्तों देख सकते हैं साठ हजार किसानों को। अब कौन से साठ हजार किसानों को जो है यहाँ पे eKYC करवानी अनिवार्य होगी, इसको लेके अगर आप ये नोटिस अगर आप प्राप्त करना चाह रहे हैं तो इसके लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको उपलब्ध करा दिया है, या आप सर्च करेंगे टेलीग्राम पे Phle Dekho Phle Sikho तो वहाँ पे भी आपको जो है मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें, आप यहाँ पे जो है आपको अपने नज़दीकी आधार कार्ड में मोबाइल नंबर नहीं जुड़ने से आपकी मदद के लिए सीएससी सेंटर के ऊपर आपको जाके ये करवाना होगा। उसके अलावा आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किसानों के लिए दोस्तों बहुत ही ज़रूरी खबर है। यहाँ पे जिन किसानों ने अभी तक eKYC नहीं करा रही है वो तुरंत eKYC करवा लें, उनकी 10वीं किस्त अटक जाएगी। सरकार ने pm kisan samman nidhi yojana में रजिस्टर्ड किसानों के लिए आधार eKYC अनिवार्य कर दी है। बिना इसके किसानों को अपनी 10वीं किस्त नहीं मिलेगी। देश में करीब 12 करोड़ और किशनगढ़ उपखंड की बात करें तो साठ हज़ार से ज़्यादा किसान हैं, उन्होंने pm kisan samman nidhi yojana में रजिस्ट्रेशन करा रखा है। तो वो अपने नज़दीकी यस सीएससी सेंटर पर बायोमेट्रिक जो है वो ज़रूर करवाएं, या आप अपने मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप से भी बायोमेट्रिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं 12 करोड़ किसानों को जो है यहाँ पे eKYC करवानी होगी, यानी कि लगभग सभी किसानों को eKYC करवानी होगी। तो जितने भी किसान हैं जिन्होंने pm kisan samman nidhi yojana में रजिस्टर किया हुआ है सभी eKYC करवाएंगे, तभी जो है उनको इसका लाभ मिलेगा। तो दोस्तों ये थी KYC को लेकर बड़ी अपडेट। इसी के अलावा हम मैं आपको बता दूं, हर राज्य में हर किसानों को जो है eKYC करवानी होगी। अगर अन्यथा अगर आप eKYC नहीं करवाएंगे तो आपको जो है इसका लाभ नहीं मिलेगा। 10वीं किस्त से लेके eKYC को अनिवार्य किया है। इससे पहले जो राशन कार्ड था उसको लेके भी यहाँ पे जो है अपडेट आई थी, जिसके बारे में हमने आपको जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से उपलब्ध कराई थी कि राशन कार्ड में भी eKYC करवाना बहुत ही ज़रूरी है, यानी कि राशन कार्ड भी अब आपको जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से जोड़ना पड़ेगा, तभी आपको लाभ मिलेगा। जो नए किसान हैं उनको, जिन किसानों ने इसके लिए पहले ही आवेदन कर दिया था तो उनको राशन कार्ड की ऐसी कोई अभी जो है अनिवार्यता नहीं बताई गई है। वहीं हम बात करें हर राज्य की, हर राज्य की सरकार जो है eKYC के लिए ये बार बार यहाँ पे बताई जा रही है कि सभी किसान जो है eKYC करवा ले, अन्यथा लाभ नहीं मिलेगा। अब दोस्तों हम प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर आते हैं। यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालेंगे, इमेज टेक्स्ट डालेंगे और सर्च के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका पूरा डिटेल खुलेगा। अब आपका आधार जो है वेरीफाई है या नहीं है ये आप कैसे चेक करेंगे, तो आपको फार्मर कॉर्नर में ऑप्शन मिल जाता है बेनिफिशियरी स्टेटस का, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे।
क्लिक करते ही आपके सामने आप तीन तरीके से अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, आधार नंबर से भी, मोबाइल नंबर से भी और बैंक अकाउंट नंबर से भी। तो चलिए मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर से करने वाला हूँ, उसके बाद आपको आगे की प्रोसेस में बताता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे आएंगे तो आपको देख सकते हैं यहाँ पे पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे किसान की पूरी डिटेल आप देख पाएंगे। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे आप देखना है कि आपका आधार नंबर जो है वेरीफाई है या नहीं है, ये आप देख सकते हैं आधार नंबर इज़ वेरीफाइड। अगर आपका आधार नंबर वेरीफाई है तो भी आपको ई KYC करवानी होगी। eKYC जो है यहाँ पे क्यों करवाई जा रही है इसका मतलब मैं आपको बता दूं, अभी तक कोई नहीं बता पाया है, लेकिन मैं आपको बता दूं eKYC का मतलब ये है कि जितने भी किसानों की डेथ हो चुकी है, जो पहले से लगभग हम बात करें तो तीन चार साल से ये योजना चली आ रही है, तो जिन किसानों की डेथ हो चुकी है, काफ़ी किसान ऐसे हैं लाखों की तादाद में जिनकी डेथ हो चुकी है या जो गलत तरीके से इसका लाभ ले रहे हैं, तो बायोमेट्रिक का मतलब ये हो जाएगा कि जो किसानों की डेथ हो चुकी है उनका थंबनेल कहाँ से लगेगा, तो वो एक तो वो जो फर्जीवाड़े से किसान इसका लाभ ले रहे हैं वो किसान बाहर हो जाएंगे। इसके अलावा जो किसान गलत तरीके से इसका लाभ ले रहे हैं तो उनका डाटा भी यहाँ पे काफ़ी किसानों को हटा दिया गया है, तो उनका भी यहाँ पे जो है अपडेट हो जाएगा, यानी कि जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जो ज़्यादा बर्डन है वो भी कम होगा। साथ ही सबसे बड़ा अहम कदम उठाने का यही मतलब है कि जिनकी डेथ हो चुकी है उनको अभी भी इसका लाभ मिल रहा है, तो इस कंडीशन में eKYC से जो है उन सभी किसानों का जो है यहाँ पे नाम जो है काट दिया जाएगा और उनको आगे आने वाली किस्तों का लाभ नहीं मिलेगा। सबसे बड़ी बात तो यही है, अब तक जो है नौ किस्तें यहाँ पे आ चुकी है। नौवीं किस्त नौ दस अगस्त को आई थी, लगभग नौ अगस्त दस अगस्त को किसानों के अकाउंट में भेज दी गई थी। अब जो है 10वीं किस्त का इंतजार है जो जल्द ही लगभग पंद्रह दिसंबर से पहले पहले किसानों के अकाउंट में भेज दी जाएगी। तो दोस्तों ये थी eKYC को लेकर बड़ी अपडेट। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो और pm kisan samman nidhi yojana से जुड़ी हर प्रकार की अपडेट हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप देखना चाह रहे हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए पास में बेल घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। मिलेंगे इसी प्रकार से एक और अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।